तो हम लोग कंस्ट्रेंट्स कर लेंगे। पुली सिस्टम करने से पहले हम लोग कंस्ट्रेंट्स के बारे में जान लेंगे, क्योंकि इसमें आगे और भी एग्जांपल्स आ सकते हैं which will use this, uh, which will use this concept. ठीक है, तो कंस्ट्रेंट्स में होता क्या है कि सिस्टम्स बना लेता हूँ। पुली कुछ इस तरह से दिखेगा आपको, ए ब्लॉक बी ब्लॉक, और आपको बोला है कि mass of B is greater than mass of A, तो क्या होगा, ये नीचे जाएगा, ये ऊपर जाएगा। और आपको बोल दिया गया एक्सेलरेशन फाइंड करने, तो मैंने बोल दिया इसका एक्सेलरेशन ए बी, इसका acceleration A. So there is a method which is known as T A is equal to constant. इससे हम एक्सेलरेशंस निकाल सकते हैं। T A is equal to constant मतलब जितने भी नंबर ऑफ ब्लॉक्स है उसके टेंशन और उस पर एक्सेलरेशन क्या है उसका multiplication will be a constant. So A block पे कितना टेंशन रहेगा वो देख लेते हैं, इट विल बी टी, और ये स्ट्रिंग पूरा कंटिन्यूड है तो इसका टेंशन चेंज नहीं होगा और बी ब्लॉक पे भी टेंशन टी रहेगा। So T into A A will be equal to what, T into A B, correct है। सो यहाँ से दिख रहा है टी एंड टी कैंसिल हो जाएगा, A is equal to A B आ गया। और ऑब्वियस सी बात है कि स्ट्रिंग चेंज नहीं हुआ है तो ब्लॉक भी तो एक ही कनेक्टेड ही है स्ट्रिंग से, सो ऑब्वियस सी बात है इनकी एक्सेलरेशन भी सेम होनी थी। ठीक है, नेक्स्ट एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं कंस्ट्रेंट्स का। नेक्स्ट डायग्राम एक और देख लेते हैं, एक, एक इस तरह से कुछ डायग्राम दिखेगा। ये दो ब्लॉक है ए और बी। सो मान लेता हूँ कि ए ब्लॉक एक्सेलर ए ब्लॉक नीचे जा रहा है, एक्सेलरेशन ए वन बोल देता हूँ, और बी ब्लॉक ऊपर जा रहा है A two. Since there are two pulleys used in this, तो अभी दो पुली को, अ, दो पुली का टेंशन कैसे होते, यूज़ होता है वो देख लेते हैं हम लोग। ठीक है, सो पहले चीज़ आपको याद रख दे, ध्यान देनी पड़ेगी, यहाँ पे मैं साइड में डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, टेंशन कैसे वर्क करता है, पुली में टेंशन कैसे वर्क करता है बेसिकली। सो पुली देखो कुछ इस तरह से दिखता है, ये स्ट्रिंग में जो टेंशन होती है ये हम लोग बोलते हैं टी और टी है, यस और नो, यस। और ऊपर की तरफ जो होता है जो स्ट्रिंग में लग रहा है ये अभी क्या करेगा, ये दोनों, दोनों टेंशन क्या करेगा, इसको ऐड ऑन करके इसको वैल्यू सब इसको ऐड, सॉरी हम लोग देख लेते हैं कि टोटल वर्टिकल फोर्सेस कितने, वर्टिकल फोर्सेस कितने लग रहे हैं, ताकि इस पे कितना टेंशन ऊपर की तरफ लग रहा है इस ब्लॉक पे, because of the tension downwards. तो क्या हो जाएगा, टी डैश को हम लोग को पता चल जाएगा, T dash will be nothing but it will be the addition of this two forces. तो देखिए क्या हो जाएगा, टी प्लस टी, तो टी डैश कितना हो गया, टू टी। ठीक है, अगर सिमिलरली मुझे बोला गया है कि ये वैल्यू, ये वैल्यू मुझे दे दिया गया है टी, तो ये दोनों वैल्यूज़ कितनी हो जाएगी। सो इस केस में मैंने बोल दिया टी एक्स, टी एक्स कितनी हो जाएगी, सेम होगा। तो T X will be nothing but ऊपर के वैल्यू से कंपेयर करेंगे तो ये हाफ हो जाएगी, यस ऑब्वियसली दिख रहा है कि it will be T by T X by two. तो इस तरह से हम लोग टेंशन कैलकुलेट करते हैं। ये साइड में आपको मैंने आपके लिए रेफरेंस के लिए यूज़ कर रखती है कि टेंशन कैसे है यूज़ इसको स्प्लिट किया जाता है और टेंशन कैसे एक्ट करते हैं पुली पे। सो, अगर हम लोग ने अज्यूम कर ली यहाँ पे टेंशन टी तो ये स्ट्रिंग पूरा का पूरा स्ट्रेम है सेम है यहाँ तक, पूरा का पूरा स्ट्रिंग पूरा सेम है यहाँ तक टिल बी ब्लॉक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टेंशन टी, यहाँ पे भी टेंशन क्या हो जाएगा टी। सो ये दोनों टेंशन टी टी देंगे तो इसमें कितना टेंशन आ जाएगा अप एंड डाउन कितना हो जाएगा टू टी ओबियसली, क्योंकि क्या हो रहा है ये दोनों ऊपर की तरफ इसको टू टी का फोर्स देंगे तो नीचे इसको टू टी टू टी नीचे टोटल फोर्स लगेगा, ठीक है। सो टेंशन कितना हो गया टू टी। सो अभी वापस T is equal to constant use कर लेते हैं। ए ब्लॉक के लिए क्या हो जाएगा two T into A one, B block के लिए कितना लग रहा है T into A two. So T and T cancel हो जाएगा, A one is equal to A two by two, ये रिलेशन आ जाएगा। तो हमें एक्सेलरेशन के लिए इक्वेशंस पता चल गए, ठीक है। नेक्स्ट कोई कंस्टेंट्स हम लोग देख लेते हैं फटाक से। तो और एक एग्जांपल देख लेते हैं कंस्टेंट्स के लिए कैसा दिखेगा। ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, एक पुली है जो कि अनदर पुली से कनेक्टेड है, बट ये जो अनदर पुली है वो यहीं तक कनेक्टेड है एंड इसके इस एज पे एक ब्लॉक कनेक्टेड है और ये जो पुली है इसके इस कनेक्ट पे एक ब्लॉक कनेक्टेड है, एम वन एम टू, ठीक है। So M one M two connected है, ये एम वन हो गया, ये एम टू हो गया। और आपको बोल, आप अज्यूम कर ले कोई भी, ये नीचे जा रहा है ए वन, ऊपर जा रहा है ए टू, तो इसके लिए आपको टेंशन देखना पड़ेगा। तो मैंने क्या कर दिया, स्ट्रिंग्स को देखता हूँ कौन सा कौन सा सेम है। तो यहाँ से आपको दिख रहा है, देखो ये स्ट्रिंग पूरा जाके घूमते घूमते यहाँ तक सेम है, करेक्ट है। तो इसको मैंने क्या बोल दिया टी, तो ये पूरा का पूरा क्या हो जाएगा टी, यहाँ पे भी टी लगेगा, यहाँ पे भी टी लगेगा, करेक्ट है। ये दोनों टी करके इसको कितना कर देंगे, पुली को टू टी कर देंगे। सो अभी क्लियर है टेंशन। तो T two T into A one जो ए एम वन ब्लॉक पे लग रहा है is equal to T into M two, correct है। सो यहाँ से फिर से पता चल जाएगा कि A one is equal to ये ए टू, ठीक है। सो यहाँ से फिर से पता चल जाएगा कि A one is equal to A two by two ही आने वाला है, ठीक है। ये क्यों करना ज़रूरी था कि हमें कैसे आपका एक्सेलरेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं पहले वो क्लियर करना था आपको। इसके बाद हम लोग इसके ऊपर एग्जाम्पल्स सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। So I hope you understood the concept. See in the next video.